हालो फ्रेंड्स मैं डॉक्र आश्रुत दोस्ता एलिगेंस क्लीनिक सुरत से हमारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ आज का जो वीडियो है वो है ब्लेक एन वाइट हैड रिमूवल अफ एकने इन एलिगेंस क्लीनिक जिसे देख रहे हैं कि यहां पर ब्लेक हेड है उसको डी रूफ करके उसमें से जो हम बीज बोलते हैं या जो ब्लेक हेड होता है जो कलेक्शन होता है वो निकाल देते हैं अगर इसके उपर चमड़ी लगी हुई है तो उसको प्रिक करना पड़ता है अधर्वाइस ये प्रेशर से दिरे दिरे बाहर आ जाते हैं वाइट हेड और ब्लेक हेड बहुत ही खराब दिखते हैं दूर से वो एकने के मार्क जैसे लगते हैं उनको निकाल दिया जाए तो उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है आप जैसे देख रहे हैं कि प्रेशर के साथ में अंदर से जो कलेक्टेड सीबम होता है वो निकल आता है यह दोनों चीक से और फोर हेड किसे उपर से हम लोग यह पेशन का ब्लेक एंड वाइट हेड निकाल रहे हैं यह प्रोसीजर सिंपल है डे केर प्रोसीजर है आपको होस्पीटल में रुकने की जरुरत नहीं पड़ती है इसके बाद आपको दो से तीन दिन तक एंटिबायोटिक और संस्क्रीन अच्छे से लगाना पड़ता है इसके जो हलके हलके दाग बनते हैं वो दाग दो तीन दिनों में चले जाते हैं वज़े से देख रहे हैं कि काफी सारा अंदर से मटिरियल निकल रहा है और फेस इनका क्लीन हो जाएगा यह जो कलेक्टेड मटिरियल होता है उसकी वज़े से चेहरा बहुत ही अनिवन और खराब दिखता है तो यह आप आराम से निकाल सकते हैं काफी बार यह निकालने के पहले हम पेशन्स को वेपर देते हैं मैंने जो पानी की बाप होती है इससे पोर्स खुल जाते हैं और यह जो अंदर के ब्लेक हेड और वाइट है वो लूज हो जाते हैं तो यह प्रोसीजर इजी हो जाता है इसके लिए आपको कोई ज्यादा तैयारी या ज्यादा रेस्ट लेने की ज़रुत नहीं पड़ती है इवन अब दुसरे दिन से जॉब या आपकी ऑफिस पे जा सकते हैं एलिगन्स क्लिनिक में एक्ने एक्टिव एक्ने उसके स्कार ब्लेक हेड वाइट हेड यह सभी ट्रिक्मेंट अवेलेबल हैं उसके अलावा कैमिकल पील लेजर यह सब भी एक्ने के लिए अवेलेबल है इसके पीछे हमारे कॉंटेक्ट नमबर दिये हुए हैं उसके उपर आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं